नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study with Guruji में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले गणतंत्र दिवस की भी आप सब लोगों को हार्दिक बधाई। जी हाँ दोस्तों, और आज हम बात करेंगे CTET का अनोखा रहस्य। प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्तर पर किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, इन सब की चर्चा इस वीडियो में हम करेंगे। भाषा शिक्षण, बाल विकास और पर्यावरण, इनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। परीक्षा देने से पहले एक बार इस वीडियो को जरूर देखें। टॉप पंचानवे क्वेश्चनों की ये श्रृंखला है दोस्तों। और हाँ, इससे पहले यदि आप हमसे नए में जुड़ रहे हैं तो हमसे जुड़ सकते हैं सिर्फ और सिर्फ Study with guruji में। बगल में बेल आइकन की घंटी है, उसे आप ऑल पे क्लिक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए शुरू करते हैं पंचानवे क्वेश्चनों की इस श्रृंखला को। प्रश्न पढ़ने से पहले हम आपको बताते चलें कि CTET में दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो नकारात्मक यानी नेगेटिव प्रश्न होता है, जिसका उत्तर हमें नकारात्मक में ही देना होता है, और दूसरा होता है पॉजिटिव यानी सकारात्मक, जिसका उत्तर हमें सकारात्मक यानी पॉजिटिव में ही देना होता है। तो आइए शुरू करते हैं पहला प्रश्न। प्रारंभिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। आपके विकल्प हैं व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करवाना, अक्षरों की बनावट के प्रति सचेत करना, सहज अभिव्यक्ति के अवसर देना, मातृभाषा की लिपि की पहचान करवाना। तो देखिए यहाँ पे आपका जो कंठस्थ करवाना, ये आपका विकल्प गलत हो जाता है। मात्र केवल ऐसे शब्द आपको मिले, अक्षरों की बनावट के प्रति सचेत करना, ऐसे शब्द आपको मिले, ये प्रश्न पहले ही गलत हो जाते हैं। यानी प्राथमिक स्तर की बात कर रहा है तो यहाँ पे ना हम नियम को कंठस्थ करवाएंगे, ना केवल एक ही भाषा में पढ़वाएंगे, ना कि अक्षरों की बनावट के प्रति मात्र सचेत करेंगे, बल्कि उसे सहज रूप से और अभिव्यक्ति रूप से उसे अवसर देंगे। इसलिए यहाँ पे हमारा तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों हमारा दूसरा प्रश्न, कह रहा है कि पर्यावरण के छह मुख्य थीम निम्न है। जी हाँ दोस्तों, ये आपके छह मुख्य थीम है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा दोस्तों। ये है आपका परिवार एवं मित्र, भोजन, आश्रय या आवास, पानी, चीज़ों जो हम बनाते हैं और करते हैं, यात्रा। ये छह मुख्य थीम है दोस्तों। इसमें से कोई भी एक थीम आपसे पूछा जा सकता है, तो इन कंटेक्ट को आप लोग याद रखिएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 यानी कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जो हमारा राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा है, ये 2005 ने कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन के किसी पाठ्यक्रम या पाठ्यपुस्तकों की संस्तुति नहीं की है, सबसे उपयुक्त कारण है। यानी यहाँ पे देखिएगा, पॉजिटिव यानी सकारात्मक प्रश्न बना तो हमें यहाँ पे सकारात्मक उत्तर ही ढूंढना होगा। आपके विकल्प हैं पाठ्यक्रम का भार कम करने के लिए, पर्यावरण अध्ययन केवल कक्षा तीन के लिए, कक्षा एक और दो के शिक्षार्थी पढ़ना लिखना नहीं जानते, संदर्भ युक्त अधिगम प्रवेश प्रदान करना। तो पाठ्यक्रम का भार कम करने के लिए ये तो बिल्कुल नहीं होगा। पर्यावरण अध्ययन केवल शब्द अगर आपको दिखाई दे ये भी कट जाएगा। कक्षा एक और दो शिक्षार्थी पढ़ना लिखना नहीं जानते, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, कुछ न कुछ तो जानते हैं। संदर्भ युक्त अधिगम प्रवेश प्रदान करना, यही आपका एकदम सही विकल्प हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा किस राष्ट्रीय पाठचर्या फ्रेमवर्क एनसीएफ ने प्राथमिक स्तर पर एक एकीकृत पाठचर्या क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने के लिए पर्यावरण अध्ययन की सिफारिश की। विकल्प हैं एनसीएफ 1975, एनसीएफ 1988, एनसीएफ 2000, एनसीएफ 2005। तो ये किया था दोस्तों, इसे याद रखिएगा 1975। बहुत लोग जो है इसमें गलतियां कर देते हैं कि 2005 लगा देते हैं, जबकि ये प्राथमिक स्तर पर एकीकृत पाठचर्या क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने के लिए पर्यावरण अध्ययन की जो सिफारिश किया था ये एनसीएफ 1975 ने ही किया था। तो पहले पहला जो पाठचर्या आया था ये 1975 में आया था, फिर उसके बाद 1988 में आया, फिर उसके बाद 2000 में आया, फिर उसके बाद 2005 आया। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का लक्षण निम्न में से किसके द्वारा प्रस्तावित है। आपके विकल्प हैं Hayes Eysenck, R B Cattell, Gordon Allport या फिर कार्ल रॉजर्स। तो इसका जो विकल्प सही होगा ये होगा दूसरा वाला, यानी आर बी कैटल। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि बच्चों में भाषा का विकास प्रारंभ हो जाता है, तो किस अवस्था में, ये जीन पियाजे के द्वारा बताया गया है। आपके विकल्प हैं संवेदी गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा आपके विकल्प जो सही होता है इसमें दूसरा वाला सही हो जाएगा दोस्तों कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। इसी में क्या होता है कि बच्चों में भाषा का जो विकास होता है वो प्रारंभ हो जाता है, ये जीन प्याजे का कहना है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि निम्न में से किस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता का विकास अपने चरमोत्कर्ष पर होता है, यानी अपने चरम पर होता है। आपके विकल्प हैं औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, दूसरा है इंद्रिय जनित गामक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या फिर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो यहाँ पे देखिएगा जो सातवें का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि जीन प्याजे के द्वारा ये बताया गया है भाषा संबंध की योग्यता का जो विकास होता है वो अपनी चरम सीमा पर होता है, यानी अमूर्त संक्रियात्मक, यानी जिसे बताया गया है 11 से 15 की वर्ष में अवस्था में, इसी में जो है ये अपनी भाषा के चरम पर होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों आठवां नंबर कह रहा है कि प्याजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार विकास डॉट डॉट है। रुक रुक कर चलने वाली प्रक्रिया है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, रुक रुक कर एवं निरंतर दोनों चलने वाली प्रक्रिया है, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि प्याजे ने संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार जो विकास की प्रक्रिया बताई वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया इन्होंने बताई है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और नौ नंबर को देखेंगे। नौ नंबर है दोस्तों हमारा, कह रहा है कि वातावरण के अनुसार स्वयं को ढालना कहलाता है। आपके विकल्प हैं साम्यीकरण, समायोजन, अनुकूलन या फिर सहकारिता। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि वातावरण के अनुसार स्वयं को यानी अपने आप को ढालना जो कहलाता है वो होता है अनुकूलन, यानी उसी के अनुकूल अपने आप को ढाल लेना ही क्या कहलाता है, अनुकूलन। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और दस नंबर को देखेंगे। दस नंबर हमारा कि प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बालक परिकल्पनात्मक ढंग से समस्याओं पर विचार कर सकता है। आपके विकल्प हैं अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या फिर इंद्रिय जनित गामक अवस्था। परिकल्पनात्मक यानी समस्या से संबंधित जो सोच की प्रक्रिया जिसमें विकसित होती है दोस्तों, ये होती है आपकी अमूर्त संक्रियात्मक, यानी जीन प्याजे के द्वारा जो आखिरी अवस्था जो बताया गया है ये है आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। दोस्तों, एक चीज़ हम बताते चलें कि हम ये नहीं कहते हैं कि यही प्रश्न सेम टू सेम पूछ लिया जाएगा, लेकिन हाँ इतना ज़रूर कहेंगे कि इसी के आधार पे, इसी पैटर्न के आधार पे ऐसे ही प्रश्न CTET के एग्जाम में देखने को मिलता है। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करना न भूलें। और ये CTET से पहले यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो यहाँ से कम से कम मान के चलिए आपका पंचानवे क्वेश्चन है, तो इन पंचानवे क्वेश्चन में से कम से कम आपके मान के चलिए कि पचास क्वेश्चन यहाँ से आना फिक्स है। आइए दोस्तों ग्यारह नंबर देखते हैं। ग्यारह नंबर है हमारा, कह रहा है कि प्याजे ने किस, किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों के समावेश हो जाने को क्या कहा है। आपके विकल्प हैं व्यवस्थापन, आत्मसातीकरण, खोज या फिर निर्माण। तो प्याजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचार समावेश हो जाने को कहा है आत्मसातीकरण, क्योंकि जो नए विचार होते हैं किसी बच्चे में तो अपने अनुसार वो आत्मसाती यानी आत्मसात करता है, इसीलिए यहाँ पे हमारा दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। और हाँ, प्याजे ने बच्चे को खोजी की अवस्था के रूप में भी कहा है, तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में किसका महत्व सर्वाधिक है। आपके विकल्प हैं भाषा कक्ष का, भाषा प्रयोगशाला का, भाषा पाठ्यपुस्तक का, भाषा रूपी समाज का। तो भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में जो सबसे अधिक महत्व होता है दोस्तों, ये होता है आपका चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि भाषा रूपी समाज का। भाषा रूपी समाज के अंतर्गत जितना बच्चा जितना सब कुछ सीख सकता है, बाकी इनके अंतर्गत और नहीं सीख सकता, यानी भाषा कक्ष, भाषा प्रयोगशाला, भाषा पाठ्यपुस्तक, इन सब के अंदर उतना नहीं सीख सकता जितना बच्चा समाज के अंदर रह करके सीखता है। इसीलिए यहाँ पे सबसे अधिक जो महत्व दिया गया ये समाज को दिया गया है। और सामाजिक सांस्कृतिक के रूप में अगर देखा जाए तो वाइगोत्स्की का महत्व बहुत अधिक है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और तेरह नंबर को देखेंगे। तेरह नंबर है कि प्याजे के अनुसार कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने एवं विभेद करने लगता है। आपके विकल्प हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी प्रेरक गामक अवस्था या फिर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये आपका हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यानी चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे दोस्तों। इसमें फटाफट हम पंचानवे क्वेश्चनों को देखेंगे और बहुत ज़्यादा इसमें डिस्कशन नहीं करेंगे। आइए इसी क्रम में चौदह नंबर है कि भाषा सीखने का व्यवहारवादी दृष्टिकोण डॉट डॉट पर बल देता है। तो किस पे बल देता है? अनुकरण पर, रचनात्मक पर, भाषा प्रयोग पर या फिर अभिव्यक्ति पर। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका अनुकरण पर। इसलिए यहाँ पे पहला वाला विकल्प एकदम सही जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों हमारा कह रहा है कि कक्षा एक के बच्चे अपने डॉट डॉट यौम फिर डॉट डॉट से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभवों को लेकर ही विद्यालय आते हैं। तो किसको किसको विद्यालय लेकर के आते हैं? आपके विकल्प हैं घर परिवार पड़ोसी, घर परिवार परिवेश, घर परिवार दोस्त या फिर घर परिवार टीवी। तो यहाँ पे दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि घर परिवार और परिवेश को अपने साथ यानी अपने अनुभव के रूप में वो विद्यालय लेकर के आते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि भूमि की एक सकरी पट्टी जो दो बड़े भूखंड को जोड़ती है उसे जाना जाता है। आपके विकल्प हैं भूसंधि या स्थल संधि, जल संधि या फिर द्वीप या फिर खाड़ी। तो ये होता है दोस्तों 16 नंबर का पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि इसे कहते हैं भूसंधि या स्थल संधि। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है कि एडुसेट का क्या अभिप्राय है। बहुत बार पूछा गया दोस्तों, इसको जरूर ध्यान में रखिएगा कि एडुसेट का क्या अभिप्राय है। ये दोस्तों उच्च प्राथमिक स्तर में पूछा गया प्रश्न है। आपके विकल्प हैं सौर मंडल में खोजा गया एक ग्रह है, दूसरा है एक मानव निर्मित उपग्रह है, तीसरा है एक रॉकेट है, चौथा नंबर है एक क्षुद्र ग्रह है। तो ये विकल्प सही होगा आपका दूसरा वाला कि एक मानव निर्मित उपग्रह है। एडुसेट क्या है? एक मानव निर्मित उपग्रह है। आइए आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है कि हिंदी शब्द किस भाषा से लिया गया है। तो हिंदी शब्द की बात कर रहा है दोस्तों कि किस भाषा से लिया गया है। आपके विकल्प हैं संस्कृत, फारसी, उर्दू या फिर हिंदी। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों आपका ये हो जाएगा दूसरा वाला, यानी फारसी से। यानी जो हिंदी शब्द लिया गया दोस्तों ये फारसी भाषा से लिया गया है। और जो हिंदी की जो हिंदी है दोस्तों ये देव देवनागरी लिपि से लिया गया है। और हिंदी भाषा को 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को संविधान में स्वीकृत कर लिया गया था और इसी दिन को यानी 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और संविधान में इसे तीन का के तहत रखा गया है। तो इन पॉइंटों को जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि यहाँ से भी अक्सर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और 19 नंबर को देखेंगे। 19 नंबर है, कह रहा है कि निम्न में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? आपके विकल्प हैं doctor B R Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru या फिर सी राजगोपालाचारी। तो देखिए मसौदा जो शब्द आप देख रहे हैं दोस्तों, ये वाला पोर्शन, तो ये ढांचा यानी कि जो रूपरेखा है, यानी संविधान का जो रूपरेखा है उसी को कहते हैं मसौदा या ढांचा। तो उसके जो अध्यक्ष थे दोस्तों ये थे पहला वाला विकल्प यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों कह रहा है कि निम्न में से कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता है? आपके विकल्प हैं रामकृष्ण मिशन, सत्य शोधक समाज, सेवा समाज या फिर ब्रह्म समाज। तो ये आपका जो विकल्प यानी यहाँ उत्तर जो सही होगा ये हो जाएगा आपका चौथा वाला विकल्प यानी ब्रह्म समाज। तो जो इसमें से जो संगठन यानी ब्रह्म समाज जो संगठन है ये उपनिषद में आस्था रखता था। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे से डॉट डॉट हैं, स्वतंत्र हैं, सन्निहित हैं, संबंधित नहीं हैं या फिर पूर्णतया अलग हैं। तो ना तो पूर्णतया अलग हैं, ना तो संबंधित हैं, ना तो स्वतंत्र हैं। यहाँ पे आपका दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा, यानी सन्निहित हैं, यानी एक दूसरे से क्या हैं, सन्निहित हैं, यानी जुड़े हुए हैं। संवेग और संव्याग, इसको ध्यान में रखिएगा, ये बार बार एग्जाम में ये प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों यदि कोई इस चैनल पर नए हैं तो हमसे जुड़ सकते हैं सिर्फ और सिर्फ Study with guruji में। इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में एक बेल आइकन की घंटी है उसे ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो या जो भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुँचता रहे। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों कि निम्नलिखित में कौन प्राथमिक समाजीकरण माध्यम है? आपके विकल्प हैं विद्यालय, सरकार, मीडिया या फिर परिवार। तो जो प्रथम समाजीकरण का जो माध्यम होता है दोस्तों ये होता है परिवार, यानी बच्चा जो होता है जहाँ से उसकी शुरुआत होती है दोस्तों वो होता है परिवार, और उसी को प्रथम समाज के रूप में माना गया है। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है तेईस नंबर कि निम्न में से कौन विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान करता है? आपके विकल्प हैं संवेगात्मक, बौद्धिक, आध्यात्मिक एवं स्व। दूसरा है शारीरिक, व्यक्ति, व्यक्तित्व, आध्यात्मिक एवं संवेगात्मक। तीसरा है सामाजिक, शारीरिक, व्यक्तित्व, स्व। चौथा है शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक। तो यहाँ पे आपका चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि जो व्यापक आयाम है दोस्तों, ये जो पहचान करता है ये है आपका शारीरिक के रूप में, संज्ञानात्मक के रूप में, सामाजिक के रूप में और संवेगात्मक के रूप में। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि जीन प्याजे के सिद्धांत का प्रमुख प्रस्ताव है कि आपके विकल्प हैं बच्चों की सोच वयस्कों से बेहतर होती है, दूसरा है बच्चों की सोच मात्रात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है, तीसरा है बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है, चौथा है बच्चों की सोच वयस्कों से भिन्न होती है। तो यहाँ पे जो 24 का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये सही हो जाएगा तीसरा वाला विकल्प, यानी बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है। ये जीन प्याजे के सिद्धांत का प्रमुख प्रस्ताव था और जीन प्याजे विचारों पे अधिक बल दिया है दोस्तों, इसको ध्यान में रखिएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था काल के बच्चे की विशेषता करता है। आपके विकल्प हैं लक्ष्य निर्देशित व्यवहार, विलंबित अनुकरण, विचारों की अनुक्रमणीयता या फिर वर्तुल प्रतिक्रिया। तो यहाँ पे जो 25 का विकल्प सही होगा दोस्तों, ये है आपका तीसरा वाला विकल्प, यानी विचारों की अनुक्रमणीयता। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उन्हें लेव वाइगोत्स्की क्या कहते हैं। आपके विकल्प हैं व्यक्तिगत वार्ता, भ्रांत वार्ता, समस्यात्मक वार्ता, अहम केंद्रित वार्ता। तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा पहला वाला विकल्प, यानी व्यक्तिगत वार्ता। एक चौथा वाला विकल्प इसमें देख रहे होंगे अहम केंद्रित, ये जीन प्याजे इसको जो है कहते हैं। जब मौखिक संवाद में बच्चे अपने आप से जो बातें करते रहते हैं और कुछ न कुछ क्रियाकलाप करते रहते हैं, जो बड़बड़ाते रहते हैं अपने मन में, छोटे जो बच्चे होते हैं, उन्हें जीन प्याजे अहम केंद्रित वार्ता कहा है। और वहीं उसी जगह को, उसी चीज़ को लेव वाइगोत्स्की जी ने व्यक्तिगत वार्ता कहा है। तो इन पॉइंटों को याद रखिएगा दोस्तों, तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि कक्षा तीन के छात्रों ने सोलह गुणे पच्चीस का गुणा इस प्रकार किया कि सोलह गुणे पच्चीस बराबर आठ गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच, फिर है आठ गुणे पाँच गुणे दो गुणे पाँच, फिर है चालीस गुणे दस, फिर है चार सौ। इस प्रश्न को हल करने के लिए छात्रों ने किस नियम का प्रयोग किया, ये आपसे पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं साहचर्य सिद्धांत का, पुनरावृत्त योग का, प्रतिलोम गुणन सिद्धांत का या फिर वितरण सिद्धांत का। तो ये हो जाएगा आपका दोस्तों पहला वाला विकल्प, यानी साहचर्य सिद्धांत का। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। दोस्तों हम वही चीज़ बता रहे हैं जो कि परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं।
और ऐसे प्रश्न कभी-कभी रिपीट भी हो जाते हैं। हम ये नहीं कहते हैं पूरी तरह से कि यही प्रश्न आएंगे, लेकिन इतना कह सकते हैं कि इसी पैटर्न पर और इसी आधार पे प्रश्न बन सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही मस्ट है दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणन जैसे कि जीरो दशमलव तीन गुणे जीरो दशमलव दो बराबर जीरो दशमलव जीरो छः की संकल्पना को समझने के लिए निम्न में से कौन सा शिक्षण अधिगम साधन उचित है? आपके विकल्प हैं टेलर का गिनतारा, संख्या चार्ट, ग्राफ पेपर या फिर डाइनिस वाइलकस। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका तीसरा वाला विकल्प यानी ग्राफ पेपर। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सॉरी इसे फिर से देखिएगा दोस्तों, 28 नंबर का आ, इसका जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका संख्या चार्ट। ये ग्राफ पेपर नहीं होगा बल्कि संख्या चार्ट होगा दोस्तों। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और 29 नंबर को देखेंगे। 29 नंबर है हमारा, कह रहा कि बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्न में से किसका उदाहरण है? आपके विकल्प हैं अनुबंधन का, मॉडलिंग का, पाड़ या ढांचा का या फिर प्रबलन का। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि पाड़ या ढांचा, यानी बच्चों को संकेत देना और आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना, उनका मदद करना, ये कहलाता है पाड़ या ढांचा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और तीस नंबर को देखेंगे। तीस नंबर है दोस्तों हमारा कि भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? यानी भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है, ये पूछना चाह रहा है। आपका पहला विकल्प है प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, किशोरावस्था या जन्म पूर्व अवधि। तो ये होता है दोस्तों पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि प्रारंभिक बाल्यावस्था। इस अवस्था में भाषा का जो अर्जन होता है दोस्तों बहुत तेज़ी से होता है और विकास भी बहुत तेज़ी से होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों इकतीस नंबर इकतीस नंबर है कि पहली कक्षा में डॉट डॉट भी लिखना के अंतर्गत आता है। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो प्राथमिक स्तर पे यानी पहली ही कक्षा में वो लिखने के अंतर्गत आता है? पहला विकल्प है शब्द लिखना, अक्षर बनाना, चित्र बनाना, वाक्य लिखना। तो देखिए इसमें आपका जो विकल्प दिया गया है शब्द लिखना, फिर उसके बाद है अक्षर बनाना, फिर है वाक्य लिखना। तो ये तीनों जो हैं ये तो होते हैं, ये तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन जो आपका चित्र बनाना है दोस्तों यही विकल्प एकदम राइट आंसर जाएगा कि जो चित्र बनाना होता है वो पहले ही कक्षा में वो लिखने के अंतर्गत आता है और चित्रों के माध्यम से बच्चे बहुत ही तेज़ी से पकड़ लेते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि सबसे कम, अब देखिए यहाँ पे निगेटिव वर्ड आ गया है दोस्तों, तो हमें निगेटिव में उत्तर ही देना होगा। तो यहाँ पे देखिएगा कि सबसे कम कौन सा है, आपके विकल्प हैं अर्थ ग्रहण करना, अक्षरों की पहचान, पढ़ने का उद्देश्य, अनुमान लगाना। तो बत्तीस का जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा दूसरा वाला विकल्प, यानी अक्षरों की पहचान। यही जो है सबसे कम महत्वपूर्ण है। और अगर इसमें ये पूछे कि सबसे अधिक महत्वपूर्ण कौन सा है, यानी पढ़ना सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण कौन सा है, तो ये हो जाएगा आपका अर्थ ग्रहण करना। लेकिन कम की बात कर रहा है तो इसलिए यहाँ पे अक्षरों की पहचान जो है करवाना ये सबसे कम महत्वपूर्ण है पढ़ने की कौशल की दृष्टि से। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। आपके विकल्प हैं बाल साहित्य, समाचार पत्र, टेलीविज़न या फिर कंप्यूटर। तो प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी जो संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये है आपका बाल साहित्य। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको बाल साहित्य दिखाई देता है दोस्तों तो बाल साहित्य आप लगाइएगा, क्योंकि इससे बच्चे जो है बहुत अधिक भाषा सीखते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि कह रहा है कि भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है। तो भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है ये पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं ब्रूनर, स्किनर, प्याजे या फिर नोम चॉम्स्की। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा चौथा वाला विकल्प, यानी नोम चॉम्स्की। भाषा अर्जन के संबंध में इन्होंने बताया था कि बच्चा जैसे ही जन्म लेता है, बच्चा जो जन्म लेता है वो भाषा के साथ ही जन्म लेता है, इनका ये कहना था दोस्तों। तो ये इसलिए यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी डॉट डॉट व डॉट डॉट का अभिन्न अंग भी है। तो आपके विकल्प हैं सभ्यता साहित्य, संस्कृति साहित्य, संस्कृति चुनौतियाँ या फिर सभ्यता संस्कृति। तो यहाँ पे 35 का जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका चौथा वाला विकल्प एकदम राइट होगा कि सभ्यता और संस्कृति, यानी बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी सभ्यता व संस्कृति का अभिन्न अंग भी है। तो यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि निम्न में से त्योहारों के उस समूह को चुनिए जिन्हें पूर्णिमा को मनाया जाता है।
तो पूर्णिमा का मतलब पहले आप लोग जान लीजिए। पूर्णिमा का मतलब होता है दोस्तों जिसमें चंद्रमा पूरी पूरी तरह से जो दिखाई देता है आसमान में, उसको कहते हैं पूर्णिमा। और जब चंद्रमा नहीं दिखाई दिखाई देता है तो उसको कहते हैं अमावस्या। तो इसमें पूछ ये रहा है कि ऐसे समूह को चुनिए जो पूर्णिमा को मनाया जाता है। आपके विकल्प हैं दोस्तों, देखिएगा कि होली, महाशिवरात्रि, बुद्ध जयंती, फिर है होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्म दिवस, फिर है दिवाली, महाशिवरात्रि, गुरु नानक जन्म दिवस, फिर है दिवाली, गुरु नानक रक्षा बंधन। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका दूसरा वाला विकल्प एकदम राइट होगा कि होली, रक्षाबंधन और गुरु नानक जन्म दिवस, ये आपका पूर्णिमा को मनाया जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और आगे है आपका सैंतीस नंबर। देखिएगा पर्यावरण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इनको जान लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। हाँ तो देखिएगा पहला इसमें पेट्रोलियम काफ़ी गाढ़ा एवं बदबूदार होता है। तो जो पेट्रोलियम होता है दोस्तों, ये काफ़ी गाढ़ा होता है और बदबूदार होता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि पेट्रोलियम जो खनिज तेल है वो कैसा होता है, तो गाढ़ा एवं बदबूदार होता है। इसके अंतर्गत ध्यान में रखिएगा दोस्तों, मोम आता है, ग्रीस आता है, डीजल, कोलतार, एलपीजी गैस, ये सभी आते हैं। ध्यान रखने योग्य बात यह है कि इसमें कोयला नहीं आता है। तो इन पॉइंट को ध्यान में रखिएगा कि पेट्रोलियम के अंतर्गत कोयला नहीं आता है, बाकी और सभी चीज़ें आती हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि नारियल के साथ उबला हुआ टैपीओका केरल में मिलता है। जी हाँ दोस्तों, नारियल के साथ उबला हुआ अगर टैपीओका अगर पूछता है तो ये आपका केरल हो जाएगा। फिर पूछता है अगर नारियल के तेल में बनी मछली तो आपका हो जाएगा गोवा। इन पॉइंटों को ध्यान में रखिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही कंटेक्ट पर्यावरण के एग्जाम में पूछा जाता है। सरसों के तेल में बनी मछली कश्मीर, तो आप कश्मीर मारेंगे। यदि आपसे कहता है कि नारियल के साथ उबला हुआ टैपिओका तो केरल लगाएंगे। यदि आपसे कहता है कि नारियल के तेल में बनी हुई मछली कहाँ पे मिलता है तो गोवा लगाएंगे। फिर आपसे पूछता है यदि कि सरसों के तेल में बनी मछली तो आप कश्मीर को लगाएंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। फिर है कह रहा है कि मैना अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करता है। जी हाँ दोस्तों, अभी प्रीवियस ईयर में ये जो है प्रश्न पूछा गया था कि कौन सा ऐसा पक्षी है जो अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करता है, तो ये है आपका मैना। मैना जो पक्षी है दोस्तों, ये झटके से आगे पीछे करता है। अगला है जबकि उल्लू अपनी गर्दन को 360 डिग्री पीछे तक घुमा सकता है, यानी कि उल्लू अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है, यानी 360 डिग्री तक, लेकिन मैना जो है ये अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करता है। तो इन पॉइंटों को जरूर ध्यान में रखिएगा दोस्तों, और काफ़ी बार यहाँ से प्रश्न पूछे भी गए हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
आगे है दोस्तों हमारा कह रहा है कि मुख्तारपुर गांव, पोचमपल्ली, इन पॉइंटों को देखिएगा दोस्तों कि मुख्तारपुर गांव, पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश राज्य में पड़ते हैं, यानी मुख्तारपुर गांव, पोचमपल्ली ये सब कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। फिर है गाजी खान जो है पाकिस्तान में है, सोहना गांव आपका हरियाणा में पड़ता है। फिर है बेलबनिका गांव, ये कर्नाटक में पड़ता है। गांधी धाम आपका अहमदाबाद में है, बेलसाड आपका गुजरात में है, कोझीकोड आपका केरल में है और मड़गांव आपका गोवा राज्य में पड़ता है। तो यहाँ से फैक्ट पूछे जाते हैं पर्यावरण में दोस्तों। एक कोई आपसे पूछ लेगा, कोई स्थान दे देगा और पूछ लेगा ये कहाँ पे है। आगे दोस्तों कह रहा है कि असम में बहुत बारिश के चलते ज़मीन 10 से 12 फुट ऊंचे एवं बांस के खंभों पर बनते हैं और मनाली में बहुत अधिक बारिश के चलते मकान पत्थर एवं लकड़ी के बनते हैं। ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि असम में ज़मीन से 10 से 12 फुट ऊंचे एवं बांस के खंभों पर बनते हैं, जो मकान बनते हैं वो 10 से 12 फुट ऊंचे और बांस के खंभों पर। लेकिन मनाली में अगर वहीं हम बात करें तो अधिक, बहुत अधिक बारिश के चलते मकान जो बनते हैं वो पत्थर एवं लकड़ी के बनते हैं। इतना ध्यान में रखिएगा, मनाली में मकान जो बनते हैं वो पत्थर एवं लकड़ी के बनते हैं और असम में जो बनते हैं वो 10 से 12 फुट ऊंचे बांस के खंभों पर। अगला है दोस्तों कह रहा है कि गांव में बगुला जानवरों पर बैठकर परजीवी कीटों को खाता है। जी हाँ दोस्तों, ये भी प्रश्न पूछा गया है कि बगुला जो जानवरों पर बैठते हैं वो किन कीटों को खाते हैं, तो परजीवी कीटों को खाते हैं। तो इन कंटेक्ट को आप लोग याद में रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और उनतालीस नंबर हमारा कह रहा है कि कर्णम, ये देखिएगा दोस्तों कर्णम मल्लेश्वरी है, महेश्वरी हो गया है, इसको आप लोग सुधार कर लीजिएगा। कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर हैं जो कि 130 केजी यानी तीस, 130 किलोग्राम का वजन उठाती हैं और भारत के बाहर 29 मेडल, आपसे पूछा जा सकता है कितने मेडल जीत चुकी हैं, तो 29 मेडल जीत चुकी हैं और ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। तो कर्णम मल्लेश्वरी कहाँ की रहने वाली हैं? आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। कितने मेडल जीता? 29 मेडल। कितने किलो भार उठाती हैं? तो 130 केजी का। आइए आगे बढ़ते हैं। फिर है ब्रेल लिपि। तो ब्रेल लिपि से संबंधित आपसे पूछा जा सकता है कि ये छः बिंदुओं पर आधारित होता है जो दृष्टिबाधित लोगों को पढ़ाया जाता है, जिससे आगे है बल्लम एक छोटी नाव है जो केरल में चलती है। जी हाँ दोस्तों, बल्लम एक जो है छोटी नाव का नाम है और ये कहाँ पे चलती है? केरल में चलती है। आगे है चूहों में देखने की क्षमता बहुत कम परंतु स्वाद लेने एवं सूंघने की क्षमता बहुत अधिक होती है। तो इस इस कंटेक्ट को ध्यान में रखिएगा कि जो चूहे होते हैं उनमें देखने की क्षमता जो है बहुत कम होती है, परंतु स्वाद एवं सूंघने की जो क्षमता होती है बहुत अधिक होती है। अगला है, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, गिलहरी एक ऐसा जानवर है जो कि उसके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। कहीं कहीं आप किताबों में पाएंगे जो है आपका चूहा, लेकिन चूहा जो है नहीं है आपका दोस्तों, जो एनसीईआरटी बुक में पाया गया है ये आपका है गिलहरी। तो गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, फिर है देखिए, ये भी जो है प्रश्न यहाँ से पूछा गया है कि टिन प्लस तांबा, या इसी को तांबा को कापर के नाम से भी जाना जाता है। टिन प्लस तांबा या कापर से कांसा तैयार किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, कांसा किससे तैयार किया जाता है? चाहे आपके विकल्प में टिन और तांबा मिले या टिन और कापर मिले तो दोनों सही है दोस्तों। जो बहुत मजबूत धातु होती है जिससे तोप और मूर्ति बनाई जाती है। अगला है E V S, यानी E V S का फुल फॉर्म कभी-कभी पूछ लेता है दोस्तों, इसको ध्यान में रखिएगा कि E V S को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं इन्वायरमेंटल स्टडीज, इसको कहते हैं इन्वायरमेंटल स्टडीज। अगला है मिजोरम राज्य में झूम खेती एवं चेराओ नाच प्रसिद्ध है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि किस राज्य में झूम खेती एवं चेराओ नाच प्रसिद्ध है, तो मिजोरम राज्य में ये प्रसिद्ध है। अगला है कुडुक जो भाषा है दोस्तों, ये कुडुक भाषा पूछता है तो ये झारखंड में बोली जाती है। अगला फिर लिंग हु फेन या हांगकांग यानी चीन का एक सांप है जो वहाँ के लोगों का मुख्य भोजन है। तो कुडुक भाषा झारखंड में बोली जाती है और लिंग हु फेन ये सांप का बना हुआ एक भोजन है दोस्तों, जो कि हांगकांग के लोग, और हांगकांग आपका चीन में पड़ता है, तो वहाँ के लोग ये खाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। कह रहा कि गोलकुंडा का किला काकतीय राजवंश ने बनवाया था। जी हाँ दोस्तों, जो गोलकुंडा का जो किला है दोस्तों, ये काकतीय राजवंश ने बनवाया था, इसको ध्यान में रखिएगा, काफ़ी बार पूछा गया एग्जाम में। फिर है दोस्तों भोजन पकाने के तरीके। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके को आप लोग जान लीजिए क्योंकि एग्जाम में बहुत ही ज़बरदस्त इसमें देता है। तो पहले भोजन को जो किया जाता है, पहले भूना जाता है, फिर उबाला जाता है, फिर तला जाता है, फिर सेका जाता है। ये आपके एनसीईआरटी बुक से जो है लिए गए हैं दोस्तों। तो भोजन पकाने का जो तरीका है, भूनना, उबालना, तलना, फिर उसके बाद सेकना। अगला है दोस्तों, कह रहा है कि जल के स्रोत, जल के स्रोत में आपका चश्मा, झील, बारिश, कुआं, नहर, तालाब, समंदर, नदी इत्यादि ये सभी आते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि एक पश्मीना साल छः स्वेटरों के बराबर होता है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि एक पश्मीना साल छः स्वेटरों के बराबर होता है। एवं पश्मीना साल बुनने में ढाई सौ घंटे लगते हैं, यानी 250 घंटे लगते हैं। सॉरी, इसे ढाई घंटे नहीं बल्कि 250 घंटे, ये स्वेटर बुनने में 250 घंटे लगते हैं, यानी एक पश्मीना साल छः स्वेटरों के बराबर होता है और एक पश्मीना साल बुनने में 250 घंटे लगते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला कंटेक्ट देखिएगा दोस्तों, इसमें काफ़ी बार ये भी पूछा गया है कि किस किस में क्या क्या हम कर सकते हैं। जैसे देखिएगा, वर्ग, आयत और त्रिभुज में हम क्या क्या कर सकते हैं, इसमें के मतलब क्या क्या निकाल सकते हैं, कहने का मतलब है तो इसमें हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, गुणनखंड निकाल सकते हैं और परिमाप ज्ञात कर सकते हैं, बस, और इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। तो ध्यान में रखिएगा कि वर्ग, आयत और त्रिभुज, इन तीनों में क्षेत्रफल, गुणनखंड और परिमाप हम निकाल सकते हैं। अगला है वृत्त में हम क्या कर सकते हैं, क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, गुणनखंड और परिधि, यानी परिमाप के स्थान पे यहाँ पे परिधि हो जाएगा। वृत्त, वृत्त की अगर बात करें तो क्षेत्रफल, गुणनखंड और परिधि हम निकाल सकते हैं। अगला है गोला और बेलन, तो गोला और बेलन में क्या क्या कर सकते हैं, इसमें हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, गुणनखंड निकाल सकते हैं, परिधि निकाल सकते हैं और आयतन निकाल सकते हैं। अगला है घन और घनाभ, तो घन और घनाभ में क्या क्या कर सकते हैं, क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, गुणनखंड निकाल सकते हैं, परिमाप निकाल सकते हैं और आयतन निकाल सकते हैं। अब इसमें देखिएगा कि कॉमन कौन से हैं, तो सब में जो कॉमन है दोस्तों ये है आपका क्षेत्रफल, क्षेत्रफल और गुणनखंड, ये सब में रहेगा। बस आपको थोड़ा सा यही ध्यान रखना होगा कि वर्ग, आयत, त्रिभुज में परिमाप मतलब इसके साथ यानी क्षेत्रफल गुणनखंड के साथ परिमाप निकालते हैं, वृत्त में क्षेत्रफल गुणनखंड के साथ परिधि निकालते हैं, परिधि को आपको ध्यान में रखना होगा वृत्त में। फिर है गोला बेलन में क्षेत्रफल और गुणनखंड के साथ क्या निकालते हैं, परिधि आयतन दोनों निकालते हैं। फिर है घन और घनाभ में क्षेत्रफल गुणनखंड के साथ परिमाप और आयतन निकालते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना होगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ से प्रश्न अक्सर बनते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि थ्री डी आकृति वाले जो है कौन कौन से हैं, जो कि थ्री डी आकृति कभी कभी पूछ लेता है कि टू डी आकृति कौन सा है या थ्री डी आकृति कौन सा है। तो देखिएगा इसमें घन, घनाभ, बेलन, गोला, प्रिज्म, शंकु और पिरामिड, ये थ्री डी आकृति वाले चित्र हैं। तो अगर आप थ्री डी आकृति वाले याद कर लेते हैं तो आपका टू डी बाकी जो बचेगा वो टू डी हो जाएगा, या तो आप टू डी याद कर लीजिए तो थ्री डी बचेगा। तो एक अगर आप याद कर लेते हैं तो अगला अपने आप वो याद हो जाएगा। तो ये होता है याद करने का ट्रिक। तो थ्री डी आकृति वाले जो हैं ये घन है, घनाभ हैं, बेलन है, गोला, प्रिज्म, शंकु और पिरामिड। आइए आगे बढ़ते हैं।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि जीरो से नब्बे अंश के मध्य के कोण को न्यून कोण। जी हाँ दोस्तों, ये डायरेक्टली फैक्ट ऐसे ही पूछ लिए जाते हैं कि किसके किसके मध्य के कोण को क्या क्या कहते हैं। तो जीरो से लेकर के नब्बे अंश के मध्य को न्यून कोण कहते हैं, जबकि नब्बे अंश के कोण को समकोण कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, जीरो से नब्बे तक जो होता है उसको कहते हैं न्यून कोण, और यदि नब्बे अंश का हो जाता है तो उसको कहते हैं समकोण। ये वीडियो दोस्तों लंबा तो जाएगा ही, लेकिन यदि आप इसे एक बार अध्ययन कर लेते हैं तो दूसरा कोई और वीडियो पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसमें हमने सारे कंटेक्ट को इसमें पढ़ा दिया है दोस्तों, जहां से अक्सर प्रश्न बनते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। फिर कह रहा है कि 90 से 180, यानी 90 से 180 अंश के मध्य के कोण को क्या कहेंगे? अधिक कोण। ये अधिक कोण। फिर है 180 अंश के कोण को क्या कहेंगे? तो ऋजु कोण या सरल कोण। बस ऐसे ही याद करना होगा कि जीरो से 90 अंश के मध्य के कोण को क्या कहेंगे? न्यून कोण कहेंगे। और 90 अंश के कोण को क्या कहेंगे? तो समकोण कहेंगे। फिर है 90 से 180 अंश के मध्य कोण को क्या कहेंगे? तो अधिक कोण कहेंगे। और 180 अंश के कोण को क्या कहेंगे? मात्र 180 अगर पूछता है तो आपका हो जाएगा ऋजु कोण, या इसी को कहते हैं सरल कोण। फिर है आगे, जहां दो कोणों का योग 90 अंश हो तो उसे कोटि पूरक कोण कहते हैं। तथा जैसे क्या क्या है इसमें 60 प्लस तीस बराबर नब्बे, यानी जहां दो कोणों का योग नब्बे हो, यानी 60 प्लस तीस बराबर नब्बे, उसको कहते हैं कोटि पूरक कोण। और जहां दो कोणों का योग 180 अंश हो उसे समपूरक कोण कहते हैं, जैसे 90 प्लस नब्बे एक सौ अस्सी। तो इन कंटेक्ट को आप लोग ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ये कंटेक्ट ऐसे ही पूछ लिए जाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा कि निम्न में कौन सूक्ष्म गति कौशल का उदाहरण है? आपके विकल्प हैं चढ़ना, फुदकना, दौड़ना या फिर लिखना। तो यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि लिखना। तो सूक्ष्म गति कौशल कौन से हैं दोस्तों? ये है आपका लिखना। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे दोस्तों कह रहा कि हम करके सीखते हैं, किसने कहा? आपका विकल्प है डॉक्टर मेस, योकम, सिम्पसन या फिर कार्ल सेनिक। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि सिम्पसन ने ही कहा था कि हम करके सीखते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि अनुकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम शिशु अनुकरण करता है, तो किस किन किन चीज़ों का अनुकरण करता है? आपके विकल्प हैं व्यंजन व्यंजन वर्णों का, स्वर वर्णों का, स्वर व व्यंजन वर्णों का या फिर शब्दों का। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अनुकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम जो शिशु अनुकरण करता है दोस्तों, वो करता है आपका चौथा वाला विकल्प सही जाएगा, शब्दों का, क्योंकि वो घर और परिवार में रहता है। जैसे जैसे परिवार का जो वातावरण होता है वैसे वैसे बच्चा पहले व्यंजन और वर्णों को नहीं सीखता है, वो सबसे पहले शब्दों को पकड़ना सीखता है। इसीलिए यहाँ पे चौथा वाला विकल्प सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता? आपके विकल्प हैं व्याकरण विधि, सूत्र विधि, अनुवाद विधि या फिर प्रत्यक्ष विधि। तो यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि प्रत्यक्ष विधि को। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। इसमें हम पंचानवे क्वेश्चनों को देखेंगे दोस्तों, और ये पंचानवे क्वेश्चन आपके CTET के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। यदि यहाँ से आप इसको पढ़ते हैं तो कम से कम मान के चलिए 50 से 60 क्वेश्चन इसी पैटर्न के आधार पे प्रश्न आने वाले हैं। देखिएगा कि सतत आकलन का उद्देश्य यह है कि आपके विकल्प हैं बच्चे कैसे सीखते हैं, बच्चे क्यों नहीं सीखते, बच्चों ने कितना सीखा है, बच्चों ने क्या सीखा है। तो यहाँ पे सतत आकलन का जो उद्देश्य होता है दोस्तों, ये पहला विकल्प सही हो जाएगा कि बच्चे कैसे सीखते हैं। तो यहाँ पे पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे 48 नंबर कह रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो उच्च प्राथमिक स्तर की बात कर रहा है, यानी 6 से 8 तक की कक्षाओं की बात कर रहा है। आपके विकल्प हैं भाषा के व्याकरण को कंठस्थ करना, जी नहीं एकदम गलत है, कंठस्थ तो नहीं करवाएंगे। भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, भाषा के आलंकारिक रूप को पहचानना, साहित्य विधाओं में रचना करना। तो साहित्य विधाओं में रचना करना ये भी गलत हो जाएगा। भाषा के अलंकारिक रूप मात्र पहचानने से कुछ नहीं होगा। भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना यानी दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कह रहा कि साहित्य की किस विधा के शिक्षण में सस्वर पठन सर्वाधिक अपेक्षित है। आपके विकल्प हैं आत्मकथा, संस्मरण, एकांकी या फिर जीवनी। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि साहित्य की एकांकी विधा के शिक्षण में सस्वर पठन सर्वाधिक अपेक्षित होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और 50 नंबर को देखेंगे, छंदों से युक्त। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप लोग कर लीजिएगा कि छंदों से युक्त या फिर छंदों से बद्ध होती है, कौन सी होती है? गद्य पाठ, नाटक, कहानी या फिर पद्य। तो ये होगा आपका चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि जो पद्य होता है वो छंदों से युक्त होता है, यानी छंदों से बद्ध होता है। और छंदों से जो बद्ध नहीं होता यानी छंदों से मुक्त होता है, अगर मुक्त पूछता है तो आपका हो जाएगा गद्य, और वहीं पे अगर युक्त पूछता है तो आपका हो जाएगा पद्य। तो इन दोनों चीज़ों को याद में रखिएगा दोस्तों, कंटेक्ट। यदि आपसे मुक्त कहे, मुक्त मुक्त। मुक्त मतलब कुछ नहीं, मुक्त हो जाए। तो ये होता है आपका गद्य। और कहे छंदों से मुक्त तो आपका गद्य हो जाएगा। अगर आपसे कहता है युक्त तो आपका हो जाएगा पद्य। आगे है दोस्तों, कह रहा कि किसी नदी के खड़े पार्श्व वाली गहरी व संकीर्ण घाटी को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? कगार, कटक, भृगु, महाखंड। तो ये कहते हैं महाखंड, यानी चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और बावन नंबर देखेंगे। कह रहा कि कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा होती है। विकल्प हैं पश्चिमी विक्षोभ से, दक्षिणी पश्चिमी मानसून से, उत्तरी पूर्वी मानसून से या फिर स्थानीय पवनों से। तो कोरोमंडल तट की बात कर रहा है दोस्तों, यानी आपका आंध्र प्रदेश से लेकर के जो तमिलनाडु का जो क्षेत्र है दोस्तों, इसको कहते हैं कोरोमंडल तट। तो यहाँ पे वर्षा कैसे होती है ये पूछना चाह रहा है। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम सही जाएगा कि उत्तरी पूर्वी मानसून से। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि उत्तरी पश्चिमी भारत में शीतकालीन वर्षा होती है, यानी उत्तरी पश्चिमी यानी पाकिस्तान, जम्मू कश्मीर की बात कर रहा है उधर साइड में। तो शीतकालीन वर्षा होती है किसके कारण? पश्चिमी विक्षोभ से, स्थानीय झंझावात से, उत्तरी पूर्वी मानसून से या फिर दक्षिणी पश्चिमी मानसून से। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा पहला वाला विकल्प यानी पश्चिमी विक्षोभ से। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि भाषा शिक्षण में कौन सा बिंदु सबसे कम महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, सबसे कम की बात कर रहा है। विकल्प है भाषाई अभ्यास, भाषिक परिवेश, पाठ्य सामग्री या फिर परीक्षाएं। तो चौवन का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा तीसरा वाला विकल्प, यानी इसमें कम पूछ रहा है यानी निगेटिव वर्ड है, तो हमें निगेटिव उत्तर ढूंढना होगा, यानी पाठ्य सामग्री। यही जो है भाषा शिक्षण में सबसे कम महत्वपूर्ण होता है। आइए, और सबसे अधिक अगर पूछे तो यहाँ पे हो जाएगा आपका भाषिक परिवेश। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा भाषा के आधार पर भूत कौशल है, क्या है? क्रमबद्ध रूप से चलते हैं, हमेशा अर्जित किए जाते हैं, अंतः संबंधित होते हैं या फिर सर्वथा पृथक होते हैं यानी अलग होते हैं। तो पचपन का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका दूसरा वाला विकल्प, यानी हमेशा अर्जित किए जाते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कह रहा है कि सास्वर पठन का मुख्य उद्देश्य है। तो सास्वर पठन का मुख्य उद्देश्य क्या है? मौन पठन करना, बोल बोल कर पढ़ना, द्रुत गति से पठन करना या फिर बच्चों की पढ़ने संबंधी झिझक समाप्त करना। तो सास्वर यानी जो सास्वर होता है, अपने खुद से जो स्वर करके जो पढ़ा जाता है वो होता है बच्चों की पढ़ने संबंधी झिझक समाप्त करना, यानी चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और सत्तावन नंबर को देखेंगे। सत्तावन नंबर हमारा है कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण अंतर। जी हाँ दोस्तों, महत्वपूर्ण अंतर की बात कर रहा है। आपके विकल्प हैं भाषा का कठिनाई स्तर, भाषा की पाठ्यपुस्तक, भाषिक प्रवेश की उपलब्धता या फिर भाषा सीखने सिखाने की पद्धति। तो यहाँ पे जो सत्तावन का जो विकल्प सही होगा ये हो जाएगा आपका तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि भाषिक प्रवेश की उपलब्धता। यही होता है भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण अंतर। आइए आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों अट्ठावन नंबर कह रहा कि मौखिक भाषा के आकलन का सर्वोत्तम तरीका है। तो मौखिक भाषा के आकलन का सबसे उत्तम यानी सर्वोत्तम कह रहा है, सबसे उत्तम तरीका कौन सा है? विकल्प हैं अनुभव बांटना, बातचीत करना, प्रश्नों के तयशुदा उत्तर देना, अंत्याक्षरी किताब पढ़ना। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी अनुभव बांटना व बातचीत करना, ये मौखिक भाषा के आकलन का सबसे उत्तम तरीका माना जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और उनसठ नंबर देखेंगे कि आकलन, तो आकलन क्या है? मूलतः शिक्षक केंद्रित ही होता है, तो मूलतः शिक्षक केंद्रित ही होता है, यानी यहाँ पे निगेटिव पॉइंट आ गया, तो इसलिए यहाँ पे पहला वाला विकल्प एकदम गलत। फिर है केवल या केवल शब्द आपको दिखाई दिया, ये भी गलत। भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। फिर है पाठ्य समाप्ति पर ही किया जाता है। तो यहाँ पे जो विकल्प आपका सही हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा तीसरा वाला विकल्प, यानी आकलन जो होता है ये भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग होता है। पाठ्य समाप्ति पर ही किया जाता है, ऐसा नहीं है, ये भी गलत है। आइए आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है क्रिस्टीना अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है, यानी क्रिस्टीना एक अध्यापिका है, वो अपनी कक्षा के जो बच्चे हैं उनको क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है। यह डॉट डॉट की ओर संकेत करता है, यानी जो भ्रमण पर ले गई थी विद्यार्थियों को उनसे चर्चा करती है, तो किस लिए चर्चा करना चाहती है, वो बच्चों से क्या करवाना चाहती है, ये पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं आकलन के लिए सीखना, आकलन का सीखना, सीखने का आकलन या फिर सीखने के लिए आकलन। तो यहाँ पे साठ का जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका पहला वाला विकल्प कि आकलन के लिए सीखना। वो क्या कर रही है कि आकलन के लिए उसको सिखा रही है। आइए आगे बढ़ेंगे।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है, तो किस अवस्था में होता है? आपके विकल्प हैं पूर्व बाल्यावस्था के दौरान, प्रौढ़ावस्था के दौरान, व्यक्ति के पूरे जीवन में, किशोरावस्था के दौरान। तो सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण जो होता है ये होता है चौथा वाला विकल्प एकदम सही जाएगा कि किशोरावस्था के दौरान होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और बासठ नंबर को देखेंगे। बासठ नंबर हमारा कि व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से डॉट डॉट भिन्न होते हैं। विकास के क्रम में, विकास की दर में, विकास की सामान्य क्षमता में, वृद्धि एवं विकास के सिद्धांत में। तो यहाँ पे व्यक्तिगत यानी किसी विशेष यानी एक व्यक्ति की बात कर रहा है तो व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से जो भिन्न होते हैं वो होते हैं, दूसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा कि विकास की दर में होते हैं। आइए आगे बढ़ेंगे। बासठ यानी तिरसठ नंबर है कि आनुवांशिकता को डॉट डॉट सामाजिक संरचना माना जाता है। काफ़ी बार एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। आपके विकल्प हैं स्थिर, गौण, गत्यात्मक या फिर प्राथमिक। तो यहाँ पे पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा कि स्थिर होते हैं, जो आनुवांशिकता को स्थिर सामाजिक संरचना माना जाता है, यानी यहाँ पे पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और चौंसठ नंबर देखेंगे। अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से डॉट डॉट का हिस्सा है। तो किसका हिस्सा है? बौद्धिक विकास का, सामाजिक विकास का, शारीरिक विकास का या फिर संवेगात्मक विकास का। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका पहला वाला विकल्प यानी बौद्धिक विकास का। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा कि भाषा मुख्य रूप से होता है, तो किस रूप में होता है? लेखा चित्रात्मक होता है, लिखिता होता है, मौखिक होता है या फिर दृश्य होता है। तो ये, ये तो आप लोग जान रहे होंगे कि भाषा मुख्य रूप से होता है क्या? मौखिक। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है कि ग्लोब क्या है? पृथ्वी का एक अर्धगोलाकार मॉडल है, पृथ्वी का एक दो आयामी मॉडल है, पृथ्वी का एक वृत्ताकार मॉडल है, पृथ्वी का गोलाकार मॉडल है। तो यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि पृथ्वी का गोलाकार मॉडल है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है सड़सठ नंबर की पढ़ने संबंधी विकार संबंधित है। तो पढ़ने संबंधित विकार संबंधित ये पूछ रहा है दोस्तों। आइए इसको जान लेते हैं। ये काफ़ी बार एक तो इसमें से प्रश्न एक आना अनिवार्य है दोस्तों। तो पढ़ने संबंधी ये आपका हो जाएगा पहला ही विकल्प यानी डिस्लेक्सिया। ये तो पढ़ने संबंधी विकार है। डिसग्राफिया जो होता है दोस्तों ये लिखने संबंधित होता है, लिखने, ये लिखने संबंधित होता है। डिस्कैलकुलिया ये गणना संबंधित विकार है दोस्तों, ये गणना संबंधित है। और अफेजिया जो होता है दोस्तों, ये बोलने संबंधित होता है। बोलने संबंधी जो विकार उत्पन्न होता है उसको अफेजिया कहते हैं। डिसकैलकुलिया जो होता है वो गणना संबंधित विकार है। डिसग्राफिया आपका लिखने से है और डिसलेक्सिया जो होता है ये पढ़ने संबंधी विकार होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों सीखने के लिए आकलन। ये पूछ रहा है कि सीखने के लिए आकलन है तो क्या है? अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, अलग करने और रैंक देने के प्रयोजन में ग्रेड्स को पूरी तरह से महत्व देने पर बल देता है, या फिर विशिष्ट होता है और अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है। तो जो अड़सठ का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका पहला वाला विकल्प, यानी अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। तो सीखने के लिए जो आकलन होता है वो अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। उनहत्तर नंबर है, कह रहा कि पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं अपने का आकलन के लिए अवसर देना चाहिए, स्व आकलन है। तो स्व आकलन क्या है? सीखने का आकलन है, सीखने के लिए आकलन है, सीसीई या सीखने के समान आकलन है। तो यहाँ पे जो उनहत्तर का जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये आपका चौथा वाला विकल्प सही हो जाएगा कि सीखने के समान आकलन है, यानी स्व आकलन क्या होता है? सीखने के समान आकलन माना जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि एक संतुलित प्रश्न पत्र बनाने के लिए निम्न चरणों के क्रम से कौन सा सही तरीका है? सही तरीका इसमें पूछ रहा है दोस्तों। तो आइए सबसे पहले जानते हैं इसका विकल्प क्या है। विकल्प है कि प्रश्न लिखना, ब्लूप्रिंट रूपरेखा तैयार करना, डिजाइन से मिलान करना, अंक योजना बनाना। तो इसमें जो विकल्प सही होगा दोस्तों हम बता दे रहे हैं, ये हो जाएगा आपका तीसरा वाला, यानी डिजाइन तैयार करना, ब्लूप्रिंट तैयार करना, प्रश्न लिखना और उसका संपादन करना, फिर अंक योजना लिखना। तो ये होता है एक संतुलित प्रश्न बनाने के निम्न चरण। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और इकहत्तर नंबर देखेंगे। इकहत्तर नंबर है कि पर्यावरण शिक्षण के सूत्र और आगमन विधि के सूत्र। जी हाँ दोस्तों, पर्यावरण के जो शिक्षण सूत्र है वही आगमन विधि के सूत्र भी हैं। तो इसको देख लीजिए कि उदाहरण से नियम की ओर, जो उदाहरण पहले उदाहरण बताया जाए फिर नियम बताया जाए तो उसको कहते हैं आगमन विधि, या इसी को कहते हैं पर्यावरण शिक्षण के सूत्र। इसमें कौन-कौन से आते हैं? इसमें देखिए ज्ञात से अज्ञात की ओर हम लोग अध्ययन करते हैं, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, पूर्ण से अंश की ओर, अनुभव से तर्क, सरल से जटिल, अनिश्चित से निश्चित की तरफ हम लोग जाते हैं। किसमें? पर्यावरण शिक्षण सूत्र की अगर हम बात करें तो उसमें भी यही चीज़ होता है, और आगमन विधि के सूत्र की बात करें तो, तो भी इसी में ये चीज़ें होती हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है कि पर्यावरण के निम्न में से पर्यावरण के शिक्षण सूत्र कौन सा है, तो एक विकल्प दे देगा कि ज्ञात से अज्ञात या अज्ञात से ज्ञात, तो आपका हो जाएगा ज्ञात से अज्ञात की ओर।
निगमन विधि क्या होता है दोस्तों? ये होता है कि नियम से उदाहरण की ओर चलता है, ठीक इसी का अपोजिट होता है दोस्तों। जो आगमन विधि यानी पर्यावरण के जो शिक्षण के सूत्र होते हैं, इसी का ठीक अपोजिट यानी उल्टा होता है। इस विधि में आगमन विधि से विपरीत यानी उल्टा होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि हिस्टोरिका विधि, ये होता है दोस्तों, यह विधि खोज पर आधारित होता है और स्वयं करके सीखने पर इसमें बल दिया जाता है। तो किसमें? हिस्टोरिका विधि में, इसको ध्यान में रखिएगा। आगे दोस्तों फिर पर्यावरण का ये कंटेक्ट आ गया दोस्तों, इसको देख लीजिए। चील, बाज, गिद्ध हम लोगों से चार गुना अधिक देख पाता है। तो कौन कौन से हैं? चील है, बाज है, गिद्ध है। इसमें एक और आता है आपका गरुड़, तो गरुड़ को भी शामिल कर लीजिएगा। ये सभी हम लोगों से यानी जो हम लोग सामान्य रूप से आंखों से देखते हैं, तो ये लोगों, ये लोग जो होते हैं हम लोग से चार गुना अधिक देखते हैं। वही अगर हम बाघ की बात करें तो हमसे छः गुना अधिक देख पाते हैं। आइए आगे कंटेक्ट को देखते हैं। कौवे के घोंसले में लोहे के तार, जी हाँ दोस्तों, कौवे के घोंसले में लोहे के तार, लकड़ी की टहनी मिलती है। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। आपसे पूछा जा सकता है कौन सा ऐसा पक्षी है जो सबसे ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, तो है आपका कौवा। और कौवे की घोंसले में लोहे के तार, लकड़ी की टहनी मिलती है। फिर आगे, एक कौवा एवं कौवा अपने अंडे के साथ साथ कोयल के अंडे को भी सेता है। इस प्रकार कोयल अपना घोंसला नहीं बनाता है। तो कोयल अपना घोंसला नहीं बनाता है, ये जो हो, होता है ये कौवे के घोंसले में अपना अंडा देता है और कौवा जो है अपने अंडे के साथ साथ कोयल के अंडे को भी सेता है। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि विकास शुरू होता है तो किस अवस्था में? उत्तर बाल्यावस्था में, प्रसव पूर्व अवस्था में, शैशव अवस्था में या फिर पूर्व बाल्यावस्था में। तो इसका जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा दूसरा वाला, यानी प्रसव पूर्व अवस्था में। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कह रहा है कि ये देखिए रिपीट हो चुका है दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। चिंतन अनिवार्य रूप से है एक, क्या है? संज्ञानात्मक गतिविधि है, मनोगतिक प्रक्रिया है, मनोवैज्ञानिक परिघटना है या फिर भावात्मक व्यवहार है। तो जो चिंतन होता है दोस्तों ये आपका विकल्प सही हो जाएगा, यानी पहला वाला संज्ञानात्मक गतिविधि है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, सृजनात्मक मुख्य रूप से डॉट डॉट संबंधित है। तो किससे संबंधित है? मॉडलिंग, अनुकरण, अभिसारी चिंतन, अपसारी या बहुविधि चिंतन। तो सृजनात्मक की अगर बात करें तो सृजनात्मक का मतलब होता है कि नए नए चीज़ों का उल्लेख करना, यानी ये होता है अपसारी चिंतन, यानी इसमें बहुविध यानी बहुबिंदुओं पर यह केंद्रित होता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे।
छिहत्तर नंबर है दोस्तों, कह रहा है कि आम तौर पर यह माना जाता है कि रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को जिस रंग में देखते हैं वह रंग हैं। आपके विकल्प हैं हरा और पीला, नारंगी और लाल, काला और सफ़ेद, बैंगनी और नीला। तो यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा, काला और सफ़ेद। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों यदि आप हमसे इस वीडियो में नए जुड़ रहे हैं तो Study with guruji को आप फॉलो कर सकते हैं। बगल में बेल आइकन की घंटी है, उसे आल, आल पे क्लिक कर दीजिए ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो, जो भी नोटिफिकेशन हो, वो आप तक पहुँचता रहे। इस वीडियो में नए जुड़ रहे हैं तो Study with guruji को आप फॉलो कर सकते हैं। बगल में बेल आइकन की घंटी है, उसे आल, आल पे क्लिक कर दीजिए ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो, जो भी नोटिफिकेशन हो, वो आप तक पहुँचता रहे। आइए सतहत्तर नंबर देखेंगे। सतहत्तर नंबर देखिए, प्रश्न तो बहुत बड़ा है दोस्तों, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं है। आप प्रश्न पढ़ते जाइए और उत्तर इसमें निकलता जाएगा। कह रहा है कि किसी पर्वतीय क्षेत्र में प्रेक्षण करने पर यह पा, पाया गया कि लोगों ने अपने घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और चूने से बनाए हैं। यह घर दो मंजिले की है। नीचे की मंजिल पर जानवर रहते हैं और ज़रूरत का सामान रखा जाता है तथा स्वयं पहले मंजिल पर रहते हैं। सभी घरों की छतें समतल हैं तथा इन्हें पेड़ों की मोटे तनों से बनाया गया है। यह पर्वतीय क्षेत्र किस प्रदेश का भाग है? तो दो मंजिलों की अगर बात करें दोस्तों कि एक मंजिल पे जरूरी सामान और दूसरे मंजिल पे स्वयं रहते हैं, तो यहाँ पे इसको देखते ही आप लगा सकते हैं जम्मू कश्मीर। ये जम्मू कश्मीर की बात कर रहा है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों अठहत्तर नंबर देखेंगे हम लोग कि कह रहा है कि बच्चों को लिखना सीखने में, सिखाने में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। यानी बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो क्या है? सुंदर लेखन है, वर्तनी की शुद्धता है, काव्यात्मक भाषा है, विचारों की अभिव्यक्ति है। तो लिखना सिखाने में सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये है आपको आपका विचारों की अभिव्यक्ति, यानी चौथा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और उन्यासी नंबर देखेंगे कि भाषा कौशल के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। अब देखिए यहाँ पे निगेटिव वर्ड आ गया दोस्तों कि सही नहीं है, यानी कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो हमें निगेटिव में ही उत्तर देना होगा। कह रहा है कि भाषा कौशल एक दूसरे से संबंधित होते हैं। जी हाँ, ये तो होते ही हैं, ये तो सही है। भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित नहीं किए जाते हैं, तो ये चीज़ें गलत हैं, अर्जित किए जाते हैं। भाषा कौशल एक क्रम में ही अर्जित किए जाते हैं, तो एक ही क्रम में, ये तो बात सही है कि एक ही क्रम में अर्जित किए जाते हैं। भाषा भाषा कौशल एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये भी सही है कि भाषा कौशल जो होते हैं एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो भाषा जो कौशल है हमारा दोस्तों, इसको कहते हैं सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, यही क्रम है दोस्तों। सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये जो है भाषा कौशल के क्रम होते हैं। तो एक दूसरे से जाहिर सी बात है प्रभावित होते हैं, अर्जित किए जाते हैं, संबंधित होते हैं। लेकिन फिर इसमें दूसरा वाला जो विकल्प है कि भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित नहीं किए जाते हैं, तो यही विकल्प आपका गलत है और यही जो निगेटिव है, तो इसलिए यहाँ पे यही वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा, यानी दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा दोस्तों। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। अस्सी नंबर है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा के आकलन में आप सर्वाधिक महत्व किसे देंगे? जांच सूची, प्रश्नावली, लिखित परीक्षा या फिर पोर्टफोलियो। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों में यदि आपको पोर्टफोलियो कहीं दिखाई दे तो आपका चौथा विकल्प एकदम राइट आंसर हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि बाला का पूरा रूप क्या है, ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है। विकल्प हैं अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग, मस्तिष्क सहायता प्राप्त अधिगम असाइनमेंट, अधिगम सहायक के रूप में ब्रेल, ब्रेल सहायता प्राप्त अधिगम आकलन। तो यहाँ पे पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा कि अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग होता है, ये बाला का पूरा रूप कहते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कि प्रारंभिक कक्षाओं में एक गणितीय अवधारणा के विकास में निम्न निर्देशों का अनुक्रम किस प्रकार किया जाना चाहिए। तो किस प्रकार के रूप में किया जाना चाहिए गणित की अवधारणा में? चित्र बनाना, प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व का उपयोग करना, यानी पहले किसका आप करेंगे, पहले चित्र बनाएंगे कि प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व का उपयोग करेंगे कि अनुभव प्रदान करेंगे या फिर भाषा के माध्यम से समझेंगे। तो जो बयासी का जो विकल्प सही होता है दोस्तों, ये आपका हो जाएगा तीसरा वाला विकल्प जो है ये सही हो जाएगा, यानी तीसरा, चौथा, पहला, दूसरा। यानी सबसे पहले आप क्या करेंगे, अनुभव प्रदान करेंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, भाषा के माध्यम से समझाएंगे, फिर उसके बाद चित्र बनाएंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, सबसे लास्ट में प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व का उपयोग करेंगे। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा है कि स्थान, दूरियों और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता है। तो कौन सी क्षमता है? ग्राफिक कौशल के माध्यम से आप समझ सकते हैं, दिशात्मक कौशल, चित्रण कौशल या फिर स्थितीय कौशल। तो यहाँ पे हो जाएगा कि स्थान, दूरी और दिशा के सापेक्ष जो स्थिति की समझने की जो क्षमता होती है दोस्तों, ये होती है चित्र के माध्यम से, यानी तीसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि चित्रण कौशल। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। कह रहा है कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है यदि यह है विषयगत, एकीकृत, समावेशी, उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे चौथा विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि उपर्युक्त सभी।
पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र, अगर समग्र आपसे पूछता है शिक्षा का कारण बनने के लिए तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा। यदि आपसे एक पूछे कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की कौन सी शिक्षा का कारण बन सकता है तो आपका हो जाएगा एकीकृत। क्योंकि जो पर्यावरण है, दो पर्यावरण अध्ययन है दोस्तों पाठ्यक्रम, ये 2005 में जब एनसीएफ लागू हुआ दोस्तों तो उसमें पर्यावरण अध्ययन के लिए इसे एकीकृत माना गया था। इसीलिए अगर एकल पूछता है तो आपका एकीकृत हो जाएगा, यदि समग्र पूछता है तो यहाँ पे उपयुक्त सभी हो जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। आइए आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है कि वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र है। इसको पूरा नहीं पढ़ेंगे दोस्तों, इसमें आप मात्र इसे उत्तर के रूप में इसे जान लीजिए। यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प सही होगा कि बच्चे के द्वारा स्वतंत्र रूप से किए जा सकने वाले तथा सहायता के साथ करने वाले कार्य के बीच में जो अंतर होता है वो वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र बताया गया है। इसलिए यहाँ पे तीसरा वाला विकल्प एकदम राइट आंसर जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और छियासी नंबर देखेंगे। छियासी नंबर कह रहा है कि रेत और नमक के मिश्रण को पृथक यानी अलग करने के लिए प्रक्रियाओं के निम्न चार क्रमों में किसका उपयोग किया जाना चाहिए। आपके विकल्प हैं वाष्पन, अवसादन, निस्तारण, निस्यंदन। इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा दोस्तों। इसमें जो विकल्प आपका सही हो रहा है उसको हम बता दे रहे हैं। इसमें जो विकल्प सही होगा ये आपका चौथा वाला विकल्प सही हो जाएगा कि पहले निस्यादन होगा, फिर निस्तारण होगा, फिर वाष्पन होगा, फिर आपका अवसादन होगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों सत्तासी नंबर कह रहा कि भाषा और चिंतन में संबंध होता है। यह कथन, यह कथन किस रूप में है? पूर्णतया सही है, पूर्णतया गलत है, व्यर्थ का है या फिर आंशिक रूप से है। तो ये चीज़ें होती है पूर्णतया सही कि भाषा और चिंतन जो होता है, जिनका जो संबंध होता है दोस्तों, ये होता है पूर्णतया सही, यानी अपने आप में सम्मिलित होते हैं। एक चिंतन के बिना भाषा अधूरा है और भाषा के बिना जो है एक चिंतन अधूरा होता है, इसलिए ये जो है पूर्णतया जो है सही है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और अट्ठासी नंबर देखेंगे। अट्ठासी नंबर में कह रहा है दोस्तों कि नीचे दिए गए सभी जानवरों में निम्न में से कौन सी विशेषता पाई जाएगी। छिपकली, गौरैया, कछुआ और सांप के बारे में ये बताना चाह रहा है। कह रहा पहला विकल्प है कि ये अंडे देते हैं, ये जहरीले होते हैं, ये भूमि एवं जल दोनों में रह सकते हैं, इनके शरीर शल्क से ढके रहते हैं। तो छिपकली, गौरैया, कछुआ और सांप जो होते हैं ये अंडे देते हैं दोस्तों, इसलिए पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है नवासी नंबर हमारा।
कह रहा है कि इस पौधे में पत्तियाँ हैं जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है, इसके बीजों में तेल प्राप्त किया जाता है, यह पौधा है। यानी इसकी पत्तियों से हम क्या करेंगे, सब्जी बनाएंगे और जो उसमें से बीज होगा उसका हम तेल खाएंगे। तो ऐसा कौन सा पौधा है? पालक है, नारियल है, बंद गोभी है या फिर सरसों। तो यहाँ पे चौथा वाला विकल्प एकदम सही जाएगा कि ये सरसों नामक पौधा है, यानी सरसों की बात कर रहा है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कह रहा है कि सामान्यतः गणित सीखना कठिन है क्योंकि विकल्प है इसकी प्रकृति मूल अमूर्त है, बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते, शिक्षण पद्धति त्रुटिपूर्ण है, गणित के अच्छे शिक्षक उपलब्ध नहीं है। तो गणित के अच्छे शिक्षक उपलब्ध नहीं है, ये तो एकदम गलत है। शिक्षण पद्धति त्रुटिपूर्ण है, ये भी गलत हो जाएगा। बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते, ऐसा कुछ भी नहीं है कि पढ़ना नहीं चाहते हैं। इसकी प्रकृति मूलतः अमूर्त है, इसलिए यहाँ पे पहला वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और इक्यानवे नंबर देखेंगे। इक्यानवे नंबर कह रहा है कि बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। किस रूप में होती है? विशिष्टीकरण से, मूर्त से अमूर्त, व्यापीकरण से या फिर कोई भी नहीं। तो यहाँ पे जो विकल्प आपका सही हो जाएगा दोस्तों, ये आपका हो जाएगा इक्यानवे का पहला वाला विकल्प, यानी विशिष्टीकरण से। विशिष्टीकरण से आपका जो होता है बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। ये वाला प्रश्न फिर से देखिएगा दोस्तों कि बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। तो ये हो जाएगा आपका दूसरा वाला विकल्प, यानी मूर्त से अमूर्त होता है दोस्तों। सॉरी, इसके लिए विशिष्टीकरण नहीं होगा, मूर्त से अमूर्त होगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों कह रहा है कि भोपाल गैस आपदा के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? विकल्प है methyl isocyanide, methane, carbon monoxide या फिर उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा कि मिथाइल आइसोसाइनाइड। भोपाल गैस आपदा के लिए जो जिम्मेदार जो गैस है ये है मिथाइल आइसोसाइनाइड। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और तिरानवे नंबर कह रहा है कि शैशवावस्था के दौरान निम्न में से किसकी अधिकतम वृद्धि होती है? हाथ की, पैर की, सिर की या फिर उंगली की। तो यहाँ पे दूसरा वाला विकल्प सही होगा कि पैर की होती है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। चौरानवे नंबर कह रहा है कि जल जनित रोग है। तो जल जनित रोग कौन सा है? मस्तिष्क ज्वर है, रक्त पलता है, छोटी माता है या फिर अतिसार। तो यहाँ पे जल जनित जो रोग है दोस्तों ये होगा आपका अतिसार। आइए आखिरी और अंतिम प्रश्न को हम लोग देखेंगे। एक किसान दो दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वह कहलाती है। यानी भूसे से दाने को जो अलग करने की प्रक्रिया है वो किसके माध्यम से हो सकती है? आपके विकल्प हैं हस्तचयन, थ्रेसिंग, निष्पादन या फिर फसल की कटाई से। तो यहाँ पे दूसरा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि थ्रेसिंग से ऐसा संभव है। तो दोस्तों ये था पंचानवे क्वेश्चन की एक ऐसी श्रृंखला जो CTET देने से पहले यदि आप देखते हैं तो आपको CTET में बहुत ही मददगार साबित होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं और अपने मित्रों को भी शेयर करते रहें। तो अगले वीडियो के लिए अन-, हमें अनुमति दीजिए। बहुत।